Yes everybody, important concept integration of exponential functions, और उसके लिए मैं वापस आपको लेके आऊंगा डिफरेंशिएशन ऑफ एक्सपोनेंशियल फंक्शंस। आप सबको याद होगा e की पावर x का डेरिवेटिव क्या होता था, e की पावर x। तो इसी चीज को अगर मैं इंटीग्रेशन में इसकी इंटीग्रेशन लूं तो e की पावर x की इंटीग्रेशन क्या होगी, e की पावर x plus c, तो लगना ही लगना हर बार। क्या ये बात क्लियर है? अगला पॉइंट, a की पावर x की डिफरेंशिएशन बताओ क्या होती थी। a मतलब याद है ना, e exponential function था, सारी गेम चलती है बेस e को लेके, तो वैसे ही आ जाता था। a की power x, very good, into log a। आपको याद होना चाहिए एक्चुअली यहां भी इंटू लॉग e होता था और लॉग e की वैल्यू वन होती थी, तो इसमें इसलिए हम प्लेस नहीं करते थे। अगर e की जगह कुछ भी और आ गया, log two, log three, log ten, तो हम क्या पुट कर देंगे, as it is log two, log three, log ten से मल्टीप्लाई कर देंगे। अंडरस्टैंडेबल? तो ये क्या मेरा एक कांस्टेंट एक्ट कर रहा है? श्योर। तो कांस्टेंट का बिहेवियर समझना। इंटीग्रेशन तो a की पावर x की होनी है, हाँ, a की पावर x की इंटीग्रेशन हुई तो आंसर ये देगा, ये आया a की पावर x और ये log a कहां आ जाएगा, इधर आके डिवाइड, तो ये बना log a plus c। कहानी पकड़ में आई? तो ये मेरे अगले दो रिजल्ट हैं जिसको हमने याद करना है, ठीक है जी। और अभी थोड़ा बदल रहा हूं, रवजोत मेरे को जल्दी से बताओ, e की power a x plus b अगर होता, ये भी तो हमारा क्या है, x क्या है लीनियर, ये भी क्या है लीनियर। अब जल्दी से रवजोत इसका आंसर बोलो, a x plus b upon a integration. बेटे मैं तो अब इंटीग्रेशन की बात करूंगा, e की power a x plus b upon a plus c। चल साहिर, a की power three x plus seven की इंटीग्रेशन बोल दे जल्दी से,
ए की power three three x plus seven upon three three
a की power upon, यहीं पे अपॉन थ्री, अपॉन थ्री पक्का सोच के बोल, बोलो लॉग ए प्लस सी। चल जल्दी से बोलो, जल्दी से सब लोग सोच के बोलो। सेवन की power four x minus nine d x, बोलो बोलो बोलो, सेवन की power minus nine upon four into log seven. क्या मुश्किल क्या आसान? हाँ जी, बेटे ये फॉर्मूला अभी तो ड्राइव किया कि ये कांस्टेंट था, ये इधर नीचे जाएगा, इंटीग्रेशन इसकी होगी तो ए की पावर एक्स, मैंने फॉर्मूला बना दिया। अच्छा जल्दी से e की power two x plus three की इंटीग्रेशन क्या होगी, जल्दी से e की power two x plus three upon two, यहां लॉग नहीं आएगा क्योंकि लॉग ही वन होता है, plus c. Very good Kangana, nice. चलो कंगना जी आपसे पूछते हैं, के फॉर कंगना की power two x minus twenty two d x, बोलो बोलो।
K की power two x minus twenty two upon two x two into log.
Very good, two into log plus, क्या मुश्किल के आसान बोलो, कहानी पकड़ में आ गई इस कॉन्सेप्ट की, जल्दी नोट करिए। और this is one of the question which is quite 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 easy and I I want results from your side. Yes, e की power L N, L N मतलब log of x, natural log, e की पावर लॉग रूट एक्स, क्या कर सकते हैं इस क्वेश्चन में? यार ये तो बहुत खेला हमने प्लस वन में, तो बहुत इस चीज पे चर्चा की है मैंने। यस नमन,
ई की पावर एल एन फिर उसका।
सॉरी सर, एक हाँ जी, रूट एक्स, एक्सीलेंट। ये बात सब लोग याद रख लो, ई की पावर लॉग आते ही, ई की पावर लॉग आते ही यह जो भी फंक्शन है इसका मतलब एफ एक्स ही होता है। कहानी पकड़ में आई? ये बेवकूफ बनाने के लिए बनाया होता है सब। Got it? Is this point clear to everybody? तो इसका आंसर टेक्निकली क्या बना बेटा समृद्धि? अकेला ये आंसर बना रूट एक्स, तो रूट एक्स की इंटीग्रेशन तो सबको आती है, टू बाई थ्री एक्स की power three by two plus c, ये मेरा सेकंड रिजल्ट। करिए जी नोट। यस गाइस, ए की पावर एक्स इंटू बी की पावर एक्स, ध्यान से समझना, दोनों के ऊपर पावर सेम नंबर की है, तो एक्सपोनेंट का एक रूल याद करा दूं, ए की पावर एम इंटू बी की पावर एम को मैं लिख सकता था ए बी की पावर एम। क्या है कहानी समझ आई? तो यहां पे मैं लिख दूं ए बी की पावर एक्स, और ए भी कांस्टेंट है बी भी कांस्टेंट है, तो उनका प्रोडक्ट भी एक कांस्टेंट होगा। हाँ, तो ये ए बी को मन में एक सी सोचो, तो सी की पावर एक्स कौन सा क्वेश्चन बन गया? ये बन गया कि नहीं बन गया? बोलो। तो मैं इस चीज को लिख दूं ए बी की power x upon log of A B और यहां सी, और what is log m into n, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉग एम प्लस, तो ये बना आंसर ए बी की पावर एक्स, या इसे ये भी लिख सकते थे ए की पावर एक्स इंटू बी की, मतलब जिस तरह क्वेश्चन आया है उसी तरह आंसर कन्वर्ट कर दो। ए की power x into upon log of a plus log of b plus, that's my answer. करिए note. Another question again from the exponentials. ये क्वेश्चन को वो ऐसे भी लिख सकता था, टू की पावर एक्स प्लस फाइव की पावर एक्स अपॉन टेन की पावर एक्स। बच्चा हल्का सा और कंफ्यूज हो जाता, तो वो टेन को फिर मन में इसको न्यूमरेटर को देके तोड़ता कि भाई टेन जो है it is a product of two and five. तो ऐसा सोचना पड़ेगा आने वाले टाइम में आपको। तो ये मैं ऐसे लिख सकता हूं समृद्धि, टू की पावर एक्स अपॉन टू की पावर एक्स इंटू फाइव की पावर एक्स, स्प्लिट कर दिया न्यूमरेटर को, प्लस फाइव की पावर एक्स अपॉन टू की पावर एक्स इंटू फाइव की पावर एक्स। क्या हर बच्चे को ये स्टेप समझ आया या नहीं आया? वेरी गुड, आया तो ये गया, इधर ये गया, ये क्या बना वन अपॉन फाइव की पावर एक्स, और ये क्या बना वन बाई टू की पावर एक्स। क्या ये भी स्टेप समझ आया? तो ये बन गया ए की पावर एक्स जैसा। तो ए की पावर एक्स का derivative integration one by five a की power x upon log one by five plus one by two की पावर एक्स अपॉन लॉग, और दुनिया ये भी बोल जाएगी वन बाय फाइव की power x upon log five की power minus one plus one by two की पावर एक्स लॉग टू की पावर। और हमें एक प्रॉपर्टी लॉग की ये भी आती है, लॉग एम की power n is equal to n log, याद है कि नहीं? तो ये माइनस आगे आ जाएगा लॉग के, माइनस डिनोमिनेटर में लिखने की बजाय कहां लिखना चाहिए, ये भी माइनस आगे आ जाएगा, माइनस यहां लिखने आ गया, और दोनों में माइनस है तो माइनस क्या कर दूं, कॉमन कर दूं। तो माइनस कॉमन करके अंदर क्या बचा, वन बाय फाइव की power x upon log five plus one by two की पावर एक्स अपॉन लॉग। क्या ये बात सबको समझ आई? बोलिए, that's my answer. अच्छा एक चीज मजे की बताऊं, आप आंसर यहां भी छोड़ सकते थे, आप आंसर यहां भी छोड़ सकते थे और यहां तक ले जा सकते थे। करिए note. Yes everybody, a very important question related to exponents. If I ask you, क्या अप्रोच होनी चाहिए इस क्वेश्चन को करने के लिए? पावर्स ऐड हो जाएगी, यहां बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, मेरे पुत्र जी वो नाइन्थ क्लास के एक्सपोनेंट के रूल्स हैं जो यहां नहीं लगेंगे क्योंकि बीच में प्लस है, वो मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन में होता है। बोलिए बोलिए, कुछ कोई कुछ भी गलत हो सही हो, कुछ कॉमन की बात कहां से, ई की पावर, अब सोचो ई की पावर थ्री एक्स कॉमन लिया तो यहां क्या बचा? मैं इस क्वेश्चन को दो अप्रोच से कराऊं, ध्यान से समझना, ध्यान से समझना। पहली अप्रोच और दूसरी अप्रोच, जो कि दूसरी अप्रोच मेरे को बड़ी मजेदार मन में आई है, वो सोचने का तरीका पहले बाद में बताऊंगा, पहले सिया की अप्रोच सोचते हैं। वो कहते हैं सर ई की पावर थ्री एक्स कॉमन कर दो, मैंने कहा बिल्कुल सही बेटे। यहां पे आया ई की power two x plus one, यहां तक ओके है रिपोर्ट। अपॉन, थोड़ा सा स्टेप समझना जो मैं करने जा रहा हूं, ई की पावर एक्स कॉमन कर रहा हूं, क्या कॉमन किया, यहां क्या आया और यहां क्या आया, वन अपॉन ई की पावर एक्स। क्या ये बात समझ आई? नहीं, मैं गलत कर गया हूं, मैं गलत कर गया हूं, आइएगा आइएगा, यहां एक छोटी सी गलती कर गया हूं। इन दोनों में से छोटा ई की पावर माइनस एक्स है, तो ई की पावर माइनस एक्स कॉमन कर दूं तो यहां क्या बचा, ई की पावर टू एक्स, और यहां क्या बचा, ये ज्यादा अच्छी अप्रोच है, ये और ये कट गया। हाँ, अब क्योंकि सिर्फ डिवीजन हो रही है तो basis same, powers got subtracted, तो e की power three x minus minus plus बन गया, और यह बन गया e की पावर फोर एक्स, और e की पावर फोर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा, e की power four x upon plus c, that is my answer. अब एक और अप्रोच समझिएगा, ये अप्रोच समझने के लिए ये देखिए फाइव एक्स और थ्री एक्स में कितना डिफरेंस है, टू एक्स का। फाइव एक्स और थ्री एक्स में कितना डिफरेंस है, एक्स और माइनस एक्स में कितना डिफरेंस है, टू एक्स का। चेक कर लो। जब ऐसी सिचुएशन आए कि when the difference is same, तो जो बड़े वाली टर्म्स है ना उनके बीच वाली वैल्यू कॉमन ले लो। तो मैंने क्या किया, e की पावर फोर एक्स कॉमन कर ली पहले, यहां पे क्या बचा और यहां क्या बचा और नीचे कौन है। क्या ये स्टेप समझ आया बेटा? इन दोनों में डिफरेंस कितना, टू, इन दोनों में डिफरेंस कितना, टू। तो इन जो ऑब्वियस बड़े ये हैं तो छोटे हैं, तो बड़े वालों के बीच वाली वैल्यू कॉमन ले लो। e की पावर फोर एक्स कॉमन लिया तो e की पावर फाइव एक्स बनाने के लिए e की पावर एक्स आया, और ये बनाने के लिए एक पीछे जाना पड़ा तो माइनस एक्स, और वही डिनोमिनेटर था मेरा। तो आंसर क्या बना, e की पावर फोर एक्स और e की पावर फोर एक्स के इंटीग्रेशन e की power four x plus c upon four भी आएगा। कहानी पकड़ में आई? Which ever method, ninety nine percent बच्चे ये लगाते हैं, और ये थोड़ा कॉम्पिटेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना पड़ता है कि मन में ही आंसर निकाल दो, बात खत्म। करिए नोट।